नमस्कार, Gaura Knitting Classes में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में देखिए इस तरह का डिज़ाइन बनाएंगे हम। देखिए केबल टाइप डिज़ाइन है ये और जेंट्स स्वेटर पे हम ये डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन किस तरह से बनाया जाएगा। देखिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें इस तरह की ट्रांसफ़र नीडल चाहिए, तीन और एक में, थ्री और वन में, और एक लैच टूल चाहिए इस तरह से। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पे फंदे रखे हैं नाइन, नाइन के मल्टीपल में हम फंदे ले लेंगे और प्लस टू कर लेंगे। और जो प्लस टू हमने लास्ट में यहाँ पे किया है इसकी आ, आप बढ़ा सकते हो, यहाँ पे फंदे चार ले सकते हैं, छः ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो ये डिज़ाइन डाला है इसमें मैंने नाइन के मल्टीपल में प्लस टू फंदे रखे हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट किस तरह से करना है इस डिज़ाइन को। देखिए इस तरह से हम नाइन नाइन फंदे करके अपनी नीडल को यहाँ पे डिवाइड करेंगे। One two three four five six seven eight nine, ठीक है, नौ फंदे हो गए। और फिर उसके आगे हमें नौ फंदे और काउंट करने हैं। नाइन नाइन फंदे ले लेंगे और उसके बाद देखिए one two one two three four five six seven, सात फंदे, सात नीडल हो गई, दो नीडल आगे करेंगे इस तरह से, सॉरी नाइन फंदे लेंगे साइड में, सेवन हम पैटर्न के लिए लेंगे, टू हमने जो साइड के लिए रखी है वो हो जाएंगी, नाइन फंदे रख लेंगे और जो दो फंदे हमें यहाँ पे इस तरह से सीधे रख लेने हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे सात फंदे रखेंगे, सात नीडल रख लेंगे, साइड में नाइन रख लेनी है, दो आगे करेंगे, फिर सेवन पीछे की साइड, फिर टू नीडल आगे को, फिर सेवन पीछे और टू नीडल आगे। अब इसकी लास्ट साइड में यहाँ पे अब नाइन फंदे या नाइन नीडल हो गई है, ठीक है। सात जो डिज़ाइन बनने पे आएंगी और दो जो हमने एक्स्ट्रा लिए हैं। तो ये जो पैटर्न हमारा बनेगा सात फंदों पे बनेगा, दो फंदे हमारे इस तरह से आगे को हम करेंगे सुई को और ये इस तरह से सीधे बुने जाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए जो हमारे ये सात फंदे हैं किस तरह से हमें यहाँ पे अपने फंदों को डिवाइड करना है, ट्रांसफ़र करना है। देखिए इसकी जो दाईं तरफ है उसके तीन फंदे मैं इस तरह से तीन नीडल पर ले लूँगी। तो यहाँ पे ये तीन फंदे ले लेंगे हम। इन तीन फंदों को मैं इस तरह से ट्रांसफ़र नीडल पे उतार लेती हूँ और एक जो ये सिंगल नीडल है हमारी इस पे हम एक फंदा उतार लेंगे।
देखिए, सबसे पहले हर बार जैसे हम अभी दाईं तरफ से फंदे तीन लिए मैंने, फिर सॉरी बाईं तरफ से तीन फंदे लिए हैं, फिर जब मैं दाईं तरफ से भी लूँगी तो जो हमारा ये सिंगल फंदा है इसे हम पहले ट्रांसफ़र करेंगे। हर बार जब हम फंदे ट्रांसफ़र करेंगे तो तीन फंदे जो है हम बाद में करेंगे और सिंगल जो फंदा है उसे हम सबसे पहले करेंगे। तो पहले हम इन तीन फंदे, सिंगल फंदे को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे इस तरह से, और अब ये जो तीन फंदे हैं इनको ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखिए, बहुत ही ईजी ये डिज़ाइन है, हो गया। अब ये दो सुई मैंने आगे को इसलिए की है कि हमें पता चल सके कि ये हमें फंदे बुनने हैं सीधे। देखिए, दिख रहा है ना आपको, ये सीधा बुना हुआ है, तो ये बुनने हैं हमें सीधे, इसमें हम कुछ नहीं करेंगे। फिर आगे के जो सात फंदे हैं उस पर फिर से हम देखिए ये हमने तीन फंदे ले लिए, बाईं तरफ से ले रहे हैं हम तीन फंदे, जो दाईं तरफ के तीन फंदे हैं इसे अभी हम नहीं बुन रहे हैं। तीन फंदे इस पे ले लिए और सिंगल नीडल पे हम एक फंदा ले लेंगे। पहले हम सिंगल फंदे को ट्रांसफ़र करेंगे और फिर जो ये तीन फंदे इनको ट्रांसफ़र करेंगे इस तरह से। फिर दो नीडल आगे, फिर से इसकी देखिए बाईं तरफ लेफ्ट साइड तीन फंदे उतार लिए और अब इस पे हम सिंगल फंदा उतारेंगे। पहले सिंगल फंदा ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब जो ये तीन फंदे इनको ट्रांसफ़र कर लेंगे और इस साइड भी ऐसे ही करेंगे। पहले हम तीन फंदे उतारेंगे और फिर एक फंदा ले लेंगे इस पर, और साइड के जो दो फंदे हमारे बचे हैं उसे ऐसे ही रहने देंगे। ये देखिए, पहले सिंगल फंदे को ट्रांसफ़र कर लिया और फिर इन तीन फंदों को ट्रांसफ़र कर लिया। ठीक है, अब हम इस पे चार सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, चार सिलाई लग गई हमारी। अब इसके बाद देखिए फिर से जो ये दो फंदे हमें बुनने हैं उनकी नीडल को हम थोड़ा आगे कर लेंगे ताकि डिज़ाइन बनाते वक्त हमसे गलती ना हो। ये देखिए, और बीच में हमारी सेवन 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 इस तरह से फंदे आएंगे, नीडल आएगी। देखिए, चार सिलाई लगाने से पहले हमने पहले तीन फंदे बाईं तरफ से लिए थे, अब हम तीन फंदे लेंगे अपनी दाईं तरफ से। तो दो फंदे हमारे साइड के हैं उनको ऐसे ही रखेंगे, उसके आगे के तीन फंदे हम इस तरह से उतार लेंगे।
अब जो ये सिंगल फंदा है इसको भी ले लेंगे। देखिए मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि पहले हमें जो हमारा ये सिंगल फंदा है इसी को ट्रांसफ़र करना है, तो हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे और अब हम तीन फंदे ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए दो फंदे ही हमें उतार के बुनने हैं इसके बगल में, फिर हम तीन फंदे ले लेंगे। अब सिंगल फंदा ले लेंगे। पहले हम सिंगल फंदे को ट्रांसफ़र करेंगे और फिर हम तीन फंदों को ट्रांसफ़र कर लेंगे। ठीक है, जो हमारा सिंगल फंदा है वो इन सात नीडल में, जो ये सात फंदे हमारे इसके बीच का फंदा है, तो ध्यान आपको ये रखना है तीन तीन हमारी दोनों तरफ से हम इस नीडल पे लेंगे और बीच का सेंटर का जो हमारा फंदा होगा वो हर बार हम इसी नीडल पे लेंगे। जो सिंगल नीडल है हमारी, इसी नीडल पे हमारा जो बीच का फंदा होगा वो लिया जाएगा। ठीक है, तो ये तीन फंदे फिर से हम उतार लेते हैं और ये सेंटर का हमारा है सिंगल फंदा, इसको ले लिया। पहले हम सिंगल फंदे को ट्रांसफ़र करेंगे। हर बार आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी हम अपने फंदे ट्रांसफ़र करें तो पहला हम सिंगल जो हमारा फंदा होगा उसी को ट्रांसफ़र करें। और इस तरह से धरवी बनाने के बाद चार सिलाई लगा लेंगे। वन टू थ्री फोर। तो देखिए इस तरह से चार सिलाई हमने लगा ली है। अब जो ये फंदे हमारे, देखिए जो दो नीडल हमने अभी तक बुनी नहीं है, इसको अब हम क्या करेंगे, इनको हम उतारेंगे और जो लैच टूल है इसकी मदद से बुनेंगे। देखिए इस तरह से हम फंदे को उतार लेंगे और इस लैच टूल की मदद से देखिए इस तरह का होता है, ये नीडल की ही तरह होता है, और इसको अब हम बुन लेंगे। बहुत इजी सा ये डिज़ाइन है देखिए, और अगर थोड़ी सी मोटी वूल भी होगी तो इस पर आराम से ये डिज़ाइन हम बना लेंगे। जो हमारा ऊन है वो मशीन पे नहीं फंसेगा, क्योंकि अक्सर केबल वाला डिज़ाइन बनाने में जो ये हमारी सिंपल मशीन होती है इसमें क्या होता है कि मोटी ऊन जो है फंस जाती है, हमारा मशीन उस पर अच्छे से काम नहीं करती और धागा हमारा जो है फंस जाता है। ये देखिए, तो ये थोड़ी पतली वूल है, ब्राइलोन की वूल है ये, और पतली होती है इसलिए इसमें केबल वाला डिज़ाइन बनाने में आसानी होती है। तो अगर आप कभी बनाओ अगर तो फिर ब्राइलोन का यूज़ आप कर लेना, जो ब्राइलोन का ऊन आता है उसका आप यूज़ करेंगे तो वो ऊन जो है पतली होती है और केबल वाले डिज़ाइन के लिए परफेक्ट होती है। तो इस तरह से देखिए हम इसे सीधा बुन लेंगे और फाइनली हम अपना डिज़ाइन देखेंगे। देखिए बाकी जो नीडल है ये भी बुनने के बाद हम डिज़ाइन देखते हैं। देखिए इस तरह से हमारा डिज़ाइन जो है बन के आएगा। ये देखिए हमारा डिज़ाइन जो है कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। धन्यवाद।